नमस्कार प्यारे बच्चों, अब आप इस विषय के वीडियोस एक साथ भी देख सकते हैं। इसके लिए वीडियो के नीचे मेरी चैनल का नाम है, तो चैनल में जाके प्लेलिस्ट में जाएंगे तो इस विषय के वीडियोस एक साथ देख सकेंगे। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे हिंदी कक्षा नौ का पाठ नंबर अठारह, अंधेरी नगरी, और लेखक का नाम है भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो ये एक एकांकी है, एकांकी जो हम है नाट्यगृह में प्रस्तुत होता है, जो रंगमंच पर दिखाया जाता है। तो प्रस्तुत एकांकी में महंत और उसके दो शिष्य एक नगरी में पहुंचते हैं, जहां मूर्खों का राजा और मूर्ख प्रजा से उनका पाला पड़ता है। नगरी में सर्वत्र अज्ञान का अंधकार था। अनुशासन रहित विवेकहीन प्रजा में किसी से प्रेम आत्मीयता का नामो निशान नहीं दिखाई देता था। अच्छे बुरे में अंतर नहीं, सच और झूठ का ज्ञान नहीं, भाजी का मूल्य और खाजे का मूल्य एक टका, यथा राजा तथा प्रजा। कहावत के अनुसार राजा भी मूर्ख और प्रजा भी मूर्ख। ऐसे लोग अपनी मूर्खता के कारण अपने विनाश का कारण खुद बन जाते हैं। अंधेरी नगरी एकांकी से लेखक पाठकों को इसी अविवेकी अज्ञानी वृत्ति से परिचित करवा कर इससे बचे रहने की प्रेरणा देते हैं। तो कवि कहते हैं कि अज्ञानी लोगों के साथ रहने से हम भी उसके जैसे बन जाते हैं। तो यह पात्र परिचय है महंत, फिर है नारायण दास महंत के शिष्य है, गोवर्धन दास भी महंत के शिष्य है, चौपट राजा है वो अंधेरी नगरी का राजा है। फिर अन्य पात्र है कुजड़ीन, फिर हलवाई, फरियादी, कल्लू बनिया, कारीगर, चूने वाला, भिश्ती, कसाई, गडरिया, कोतवाल, सिपाही आदि। <clears throat> पहला दृश्य, स्थान है शहर से बाहर सड़क। महंत जी और दो चेले बात कर रहे हैं। महंत, बच्चा नारायण दास, यह नगर तो दूर से बड़ा सुंदर दिखाई पड़ता है, देख कुछ भिक्षा मिले तो भगवान को भोग लगे और क्या। नारायण दास, गुरुजी महाराज, नगर तो बहुत ही सुंदर है, पर भिक्षा भी सुंदर मिले तो बड़ा आनंद हो। महंत, बच्चा गोवर्धन दास, तू पश्चिम की ओर जा और नारायण तू पूर्व की ओर जा। गोवर्धन दास जाता है। गोवर्धन दास कुजड़ीन से, क्यों भाजी का क्या भाव? कुजड़ीन यानी सब्जी वाली, तो सब्जी वाली से पूछते हैं कि भाजी के क्या भाव? तो कुजड़ीन, बाबा जी टके सेर। गोवर्धन जी, सब भाजी टके सेर, वाह वाह बड़ा आनंद है, यह सभी चीजें टके सेर। हलवाई के पास जाकर, क्यों भाई मिठाई क्या भाव? हलवाई कहता है टके सेर। गोवर्धन, वाह वाह बड़ा आनंद है, सब टके सेर, क्यों बच्चा इस नगरी का नाम क्या है? हलवाई, अंधेरी नगरी।
गोवर्धन दास, और राजा का नाम क्या है? तो हलवाई कहता है, चौपट राजा। गोवर्धन दास, वाह वाह, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी, टके सेर खाजा। यानी गोवर्धन दास एक बात बोलता है कि यहाँ की भाजी भी टके सेर सेर यानी 500 ग्राम और टका यानी वो उस जमाने का चलन होगा, जिसे उस उस चलन में जैसे हमारा यहाँ एक रुपया होता है, वैसे ही वहाँ का चलन होगा। और सभी है, जैसे एक रुपये में 500 ग्राम होता है, ये वहाँ सभी एक रुपये में 500 ग्राम सभी चीजें मिलती थी। तो गोवर्धन दास खुश हो गया। हलवाई तो बाबा जी कुछ लेना है हो तो ले लो। गोवर्धन बच्चा भिक्षा मांग कर सात पैसे लाया हूँ, साढ़े तीन सेर मिठाई दे दे। महंत जी और नारायण दास एक ओर से आते हैं और दूसरी ओर से गोवर्धन दास आता है। महंत, बच्चा गोवर्धन दास क्या भिक्षा लाया, गठरी तो भारी मालूम पड़ती है। गोवर्धन दास, गुरुजी महाराज सात पैसे भीख में मिले थे, उसी से साढ़े तीन सेर मिठाई मोल ली है। महंत, बच्चा नारायण दास ने मुझे कहा था कि यहाँ सब चीजें टके सेर मिलती है, तो मैंने इसकी बात पर विश्वास नहीं किया। बच्चा, एक कौन सी नगरी है और इसका राजा कौन है, जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर खाजा मिलता है। गोवर्धन दास, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा। तो बच्चा, ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहाँ टके सेर भाजी और टके सेर खाजा मिलता है। मैं तो इस नगरी में अब एक क्षण भी नहीं रुकूं रहूंगा। गोवर्धन दास, गुरुजी मैं तो इस नगर को छोड़कर नहीं जाऊंगा और जगह जगह दिन भर मांगो तो भी पेट नहीं भरता, मैं तो यहाँ रहूंगा। महंत, देख मेरी बात मान, नहीं तो पीछे पछताएगा। मैं तो जाता हूँ, पर इतना कहे जाता हूँ कि कभी संकट में पड़े तो याद करना। यह कहते हुए महंत जी चले जाते हैं। तो महंत जी को पता चल जाता है कि यहाँ पर सभी चीजों का मूल्य एक है, तो उसे लगता है कि यह रहने लायक नहीं है। और अगले वीडियो में हम देखेंगे इसका दूसरा दृश्य, जहां पर हमें पता चलेगा कि महंत जी अपने शिष्य को क्यों मना कर रहे थे ऐसी नगरी में रहने के लिए।